कि आइए। उपमुख्य मंत्री देवेंद्र फट्ट्रण मिलस्ट के कारियालहे के बाहर तोड़ खोड़ करने वाली महिला की उवी पैचार इस महिला का नाम दनुशी सर्गत्र भुद्द्ध्ध हैं इस महिला तोड़ पोड़ और नारे बाजी की एक रटना मुंबई के मंत्राले बिल्डिंग की है इस माहिला का नाम जन्वाशी स्रबुद्ध्य है इस माहिला ने गुर्वार शाम मंत्राले की छटी मंतिर पर जाकर उपमुख्य मंतिर देवेंदर फड़नविस के कारेले के बाहर जम कर हंगामा किया और तोड़ फोड़ की सुरक्षा कर्मियों ने हंगामा कर रही इस माहिला को पकड़ने की कोशिश भी की लेकिन वो उन्हें चक्मा देकर फरार हो गई हंगामे का ये वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है पुलिस ने सीसी टीवी फुटेज के आधार पर इस महिला की पहचान की और उसे उसके घर से गिरफतार किया है ये महिला बगेर पास के मंदराले के अंदर कैसे पहुंची इसकी जाच शुरू है गट्टा ने मंदराले की सुरक्षा पर बड़े सवाल खड़े किया है पुलिस कमिस्टर ने सुरक्षा पे मौदूद पुलिस कर्वियों पर इलंबर की कारवाय की है यूपी के मुरदवाद में ट्रेक्टर से कुचल कर ग्रामेर की मोस से बढ़का लोगों का गुसा पुलिस वालों पर तूट पड़ी पबलिक अवैद वसूली का लगाया आरो मुरदवाद के ठाकर द्वारा में वर्दी वालों को घेर कर ऐसे तूट पड़ी गुसाई भी पहले हाता पाई हुई फिर वो भीशन मार पीट में बदल गई फिर लोगों ने पुलिस वालों को लाटी डंडो से पीट ना शुरू किया पुलिस वालों को सड़क पर लिटा लिटा कर पीटा गया बाकि पुलिस वालों ने भीड की चपेट में आए अपने साथी को छुडाने के लिए पूरा जोर लगाया लेकिन उनकी एक नहीं चली फिर जब पुलिस पर पत्राओ शुरू होने लगा तो भीड को तितर बतर करने के लिए पुलिस ने लाट यहां भांजने शुरू कर दी ऐसा भीशन लाटी चार्ज किया कि भीड में भग दर्मच गई पुलिस पर पबलिक का गुसा तब फूटा जब टैक्टर के नीचे कुचल कर एक ग्रामीड लोकेश उर्फ सोनू की मौत हो गई लोगों का आरोप है कि अवैद वसूली के लिए पुलिस वालों ने खाली टैक्टर ट्राली का जीप से पीछा किया जिससे की हाथसा हुआ उस वक्त वो शख्थ खेत से मिट्टी उठा कर प्लाट में भराओ कर रहा था टैक्टर से कुचलने के मामले में चार पुलिस वालों के खिलाब मुख़मात दर्ज हुआ है हत्या का केस दो नामजद और दो अग्यात लोगों पर हुआ है